Paronyms और homonyms. ओके, हालांकि इन शब्दों से आपको बहुत मतलब नहीं, क्योंकि कॉम्पिटेटिव में इसका कोई यूज नहीं है, पर चूंकि ये वर्ड इस टॉपिक से रिलेट करते हैं, इस टॉपिक का नाम मैंने लिखा है paronyms और homonyms. Paronyms मींस जो जिनके साउंड्स एक से हों, ऐसे शब्द जो उच्चारण में लगभग एक से होते हैं, सेम उच्चारण वाले होते हैं, सेम ध्वनि वाले होते हैं, उनको हम बोलते हैं paronyms. एंड homonyms मींस जो दिखने में एक से होते हैं पर उच्चारण अलग अलग होते हैं, स्पेलिंग लगभग एक से होती है पर उच्चारण अलग अलग हो जाते हैं, मीनिंग अलग अलग हो जाती है, वो होमोफोन homonyms कहलाएंगे। चलिए तो देखें, पहला वर्ड है आपके पहला, पहला ग्रुप है अडॉप्ट, अडॉप्ट और अडेप्ट। अडॉप्ट, अडॉप्ट और अडेप्ट। अडॉप्ट करना मतलब टेकअप कर लेना, टेकअप करना मतलब अपना लेना। हम कहते हैं ना, हमने उस बच्चे को अडॉप्ट कर लिया है, मतलब आपने उसको गोद लिया है, अपना लिया है। हमें अच्छी आदतें अडॉप्ट करनी चाहिए, अपना लेनी चाहिए, उन्हें गोद लेनी चाहिए। तो अडॉप्ट करना, स्वीकार कर लेना, टेकअप कर लेना। यहां पर देखिए, we should adopt good habits, हमें अच्छी आदतों को अडॉप्ट करना चाहिए। तो अडॉप्ट का मतलब है टेकअप करना। अडेप्ट मीन्स एडजस्ट, किसी भी परिस्थिति में अपने आप को एडजस्ट कर लेना, मतलब क्या करना है, अडॉप्ट कर लेना है। जैसे भाई मैं आ, मैं दिल्ली गया और मैंने अपने आप को वहाँ पर अडाप्ट कर लिया, हम उस हमने वो कंपनी ज्वाइन की और वो उस माहौल में हम अडाप्ट हो गए। अडाप्ट हो गए मतलब आपने अपने आप को एडजस्ट कर लिया। तो adjust, I can not adapt in that situation, मैं उस सिचुएशन में, उस परिस्थिति में आपको अडेप्ट नहीं कर सकता, एडजस्ट नहीं कर सकता। Some people are not able to adapt with the marriage, उसमें एडजस्ट नहीं कर पाते हैं, तो क्या हो जाएगा, अडेप्ट हो जाएगा। तो वो ओ है और ये ए है। और अडेप्ट एक्सपर्ट होना, स्किल्ड होना। एक्सपर्ट और स्किल के लिए एक और वर्ड, एक फ्रेज भी है, ग्रीन हैंड। ग्रीन हैंड का मतलब भी एक्सपर्ट होता है। तो ग्रीन हैंड कहीं पर आपको मिले, ग्रीन हैंड, हरे हाथ वाला, तो ग्रीन हैंड का मतलब भी क्या होता है, एक्सपर्ट। ग्रीन हैंड एक्सपर्ट है वो, है ना। तो एक्सपर्ट के लिए एक्सपर्ट है, अडेप्ट है और ग्रीन हैंड भी एक्सपर्ट हो जाएगा। She is adept in the art of singing, वो सिंगिंग के आर्ट में क्या है, अडेप्ट है। अडॉप्ट, अडैप्ट, अडेप्ट, ये तीन ऐसे हो जाएंगे। Adopt, adapt, adapt, like this one, तो अडेप्ट है। तो तीन वर्ड्स हो गए। नेक्स्ट आइए बिसाइड और बिसाइड्स। ये सारे वो वर्ड्स हैं, यदि आप कोई भी एग्जामिनेशन पेपर लगाएंगे, यदि आपने मेरे सारे वीडियोस अभी अच्छे से देखे हुए हैं, उसमें सारे vocabulary को याद किया हुआ है, मैंने बहुत सारे वीडियो तो अभी नहीं दिए हैं, हार्डली आप पाँच आठ ही वीडियो हुए हैं, पर उन सारे वीडियो में उतनी ही vocabulary यदि आपने याद करी है ऑनेस्टली, और आप कोई भी पेपर लगाइए, आपको एक दो वर्ड मेरे पढ़ाए हुए मिल ही जाएंगे, पक्का है। तो थोड़ा ध्यान दीजिए, आपको एग्जाम में vocabulary में बहुत हेल्प मिलेगी। और आज का जो समय है कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में ग्रामर बहुत कम है, सारा कुछ वोकैब पर ही बेस्ड है। सारी क्लासेस में लोग ग्रामर खूब पढ़ा रहे हैं, परंतु एग्जाम में ग्रामर अब नहीं आता उतना, चार पांच नंबर का ही आता है। बेसिक काम किस पे करना है आपको, वोकैब पर करना है। जितना वोकैब स्ट्रॉन्ग करेंगे उतना एग्जाम आपके लिए ईजी हो जाएगा English को लेकर।
तो वो क्या पर ध्यान दीजिएगा। नाउ है नेक्स्ट is beside और बिसाइड्स, दो शब्द हैं बिसाइड और बिसाइड्स, एस का डिफरेंस है। Beside and by the side of, मतलब के बाजू में जो हम बोलते हैं वो बिसाइड हो जाएगा, और बिसाइड्स मतलब इन एडिशन टू, मतलब के अलावा के अतिरिक्त, तो बिसाइड के बाजू में और बिसाइड्स के अलावा या के अतिरिक्त। जैसे देखें Mohan sat beside me, Mohan मेरे बाजू में बैठ गया, तो बिसाइड यानी के बाजू में। बिसाइड सिंगिंग, सिंगिंग के अलावा, मतलब जो है उसके अलावा, सिंगिंग के अलावा ही is learning dancing, वो डांसिंग भी सीख रहा है, तो ये क्या हो जाएगा के अलावा, और ये हो जाएगा के बाजू में, तो beside and beside. So adopt, adapt, adapt, beside और बिसाइड्स। नेक्स्ट वर्ड है कॉन्टेजियस और कॉन्टे कॉन्टेजियस। तो कॉन्टेजियस और कॉन्टेजियस, तो contagious means spread by connect, contact, जो लोगों के छूने से फैलती है, संक्रामक, तो क्या हो जाएगा कंटेजियस हो जाएगा। और कंटेजियस मीन्स एडजेसेंट, एडजेसेंट मतलब नियरेस्ट, पास में सटा हुआ, बिल्कुल बाजू में, बिसाइड से जुड़ा हुआ लगभग शब्द हो जाएगा। तो दोनों में किस स्पेलिंग में अंतर है, कॉन्टेजियस और contiguous, contagious, contiguous, contagious, contiguous, like this ना। तो इसमें जी यू ओ यू एस है और इसमें जी आई ओ यू एस है, contagious, contiguous. Spread by contact और एडजेसेंट, स्प्रेड बाय कॉन्टेक्ट जो छूने से फैलती है मतलब संक्रामक, और एडजेसेंट मतलब बिल्कुल ही बाजू में, करीबी, पास में। Corona was a contagious disease, corona एक छुआछूत वाली बीमारी थी, छूने से फैलती थी। Delhi and Noida are contiguous, contiguous है मतलब वो आसपास में ही लगभग एक दूसरे से जुड़े हुए, सटे हुए हैं। डिजीज और disease, disease disease, disease illness बीमारी, और डिजीज मृत, death. Mohan is suffering from incurable, curable, curable मतलब इसका उपचार हो सके, इनक्यूरेबल जिसका कोई उपचार नहीं है, ला इलाज। तो Mohan is suffering from incurable disease मतलब बीमारी से। I found a diseased person there, मुझे वहां पर एक मृत व्यक्ति मिला। तो these are the few words, बड़े इंपॉर्टेंट हैं, आपको पेपर में बार बार मिलेंगे। साउंड्स एक से हैं और स्पेलिंग अलग अलग हैं, या स्पेलिंग सेम है और साउंड्स अलग अलग हैं, ऐसे शब्दों को हम paronyms और homonyms बोलते हैं। तो ये लगातार हम आपको ऐसी vocabulary देंगे, थोड़ा थोड़ा से दे रहे हैं कि जितना, जैसे आज आपने ये वीडियो देखा, इतने बड़ा आप ऑनेस्टली इनको मगअप कर लीजिए, फिर अगले वीडियो में जाइए, फिर वर्ड मिलेंगे उनको मगअप कर लीजिए। रोज उतना उतना यदि आप मगअप ऑनेस्टली कर रहे हैं, आई अश्योर यू कि एग्जाम में आपको vocabulary बनेगी ही बनेगी, पर जितने वर्ड मैं दे रहा हूँ उनको ऑनेस्टली लर्न कीजिए। जितने भी स्टूडेंट्स ऑनलाइन क्लासेस की तरफ मूव करना चाहते हैं, ऑनलाइन वीडियोस चाहते हैं, सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़, पच्चीस रुपये देकर आप ऑनलाइन के सारे वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। तो पच्चीस रुपये में आप सारे कोर्स Selection wala ऐप में जाकर ले सकते हैं। यदि आप ऑफलाइन क्लास की तरफ जाना चाहते हैं तो सिर्फ पाँच सौ रुपये पर मंथ देकर आप जो भी एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उनकी तैयारी कर सकते हैं, चाहे वो फिर बैंक हो, रेलवे हो, एसएससी हो, व्यापम हो, एमपीपीएससी के जो बैचेस हैं उसमें भी सिर्फ पाँच सौ रुपये मंथ की ही फीस है, तो आप उसको देखकर ज्वाइन कर सकते हैं। Selection wala की जो ऑफलाइन क्लासेस है वो जबलपुर में होम साइंस रोड पर अवेलेबल है। होम साइंस रोड पर आएंगे आपको Selection wala दिख जाएगा। Come and join.